आज के समय में भी देश में कई नागरीक ऐसे हैं जिनके पास अपना खुद का घर नहीं है ऐसे सभी नागरीकों के लिए केंद्र एवं राज्य सरकार द्वारा विभिन प्रकार की योजनाओं का संचालन किया जाता है IAY लिष्ट को भी केंद्र सरकार द्वारा आवास परदान करने के उद्देशे से अरंब क्या गया है इस योजना के माध्याम से गरीब रेखा से नीचे जीवन यापन करने वाले परिवारों को आवास का निर्मान करने के लिए या फिर आवास खरिदने के लिए आर्थिक सहता मुहाया कराई जाएगी इंद्रा गांधी आवास योजना के दस्तावेज इसमें क्या-क्या दस्तावेज लगेंगे अगर आप इसमें रेइस्टेशन करने जाते हैं तो अधार काड, जॉब काड की प्रमानित फोटो कॉपी, आय प्रमान पत्र, बीपियल परिवार का प्रमान पत्र, मॉबाइल लंबर, पासपोर्ट साइज फोटो तो आपको इंद्रा आवास योजना लिस्ट देखना है तो इसके ऑफिसेल वेबसाइट प्रा जाना होगा PMAYG.NIC.IN इसके ऑफिसेल वेबसाइट प्रा आने के बाद आपका ऐसा घुर्ट खुल जागा हॉमपेज खुलने के बाद आपको स्टेक होल्डर दीख रहा होगा, इसपे आपको क्लिक कर देना है इस पर क्लिक करने के बाद आपको इतने सारे option दिखर देंगे है जिसमें आपको I, A, Y, P, M, A, Y, G beneficiary दिख रहा है इस पर आपको क्लिक कर देना है इस पर क्लिक करने के बाद next page आपको यहाँ पर search beneficiary details खुल लियागा तो आपको यहाँ पर registration number अपनो भर लेना है और submit पर click कर देना है submit पर click करते ही आपका list खुल जाएगा तो अगर आपके पस registration number नहीं है तो आप advance search में जाके click कर सकते हैं इस पर click कीजिएगा तो next page खुलेगा जिसमें आपको अपना state, block, scheme name select कर लेना है search by name, search by sanction order, district select कर लेज़े पंचायत, financial year, search by BPL number, search by father and husband name, account number उसके बाद आपको search पर click कर देना है इस पर click करते ही आपका यहाँ पर list खुल जाएगा यहाँ पर beneficiary details खुल जाएगा है state, district मैंने यहाँ पर information को hide करके रखा हुआ है यहाँ पर block, पंचायत, village, beneficiary name यहाँ सारा कुछ details खुल जाएगा अप नीचे आईएगा तो आपको यहाँ पर personal details, bank details, sanction and completion details सारा details यहाँ तो खुल गया है और आप यहाँ से सारा कुछ देख सकते हैं